Welcome back guys, स्वागत है आपका एमएससी मैथमेटिक्स क्लासेस में। दोस्तों आज अपन m.sc maths privous year के लिए unit 5th जो है वो पढ़ रहे हैं। आज उसका अपना लेक्चर जो है वो फोर्थ होने वाला है। इससे पहले मैंने आपको तीन लेक्चर्स जो हैं वो प्रोवाइड करवा दिए हैं। बहुत ही छोटे छोटे लेक्चर हैं अपने, और मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको जो कुछ भी समझाया है वो आपको समझ आएगा। paper 1st जो कि studies in algebra है, यानी कि algebra के बारे में अपन पढ़ रहे हैं, तो आज उसका चौथा लेक्चर जो है वो स्टार्ट करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपकी निश्चित तौर पर निःशुल्क हेल्प जो है वो की जा रही है। ओके, तो बढ़ते हैं हमारी क्लास की तरफ। देखिए यहाँ पर मैंने दो चीज़ें जो हैं वो इन्वॉल्व करी हैं। पहली है कि एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स, यानी कि दो वेक्टर्स के बीच में अगर अपन को एंगल निकालना है तो एंगल जो है अपन निकालेंगे कोस थीटा बरोबर, कोस थीटा बराबर क्या निकालेंगे, map of U V upon dual mod of U and dual mod of V से। ओके, ऑर्थोनोगल वेक्टर्स जो है वो क्या चीज़ होती है उसके बारे में देख लीजिए। ऑर्थोनोगल वेक्टर जो वो क्या होता है, देखिए, let U and V be any vector, any two vectors, then U and V are orthogonal vectors. U और वी क्या है, कोई दो वेक्टर्स हैं, तो you and we जो है वो ऑर्थोनोगल वेक्टर्स कहलाएंगे अगर वो इस वाली कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं, यानी कि v equal to अगर जीरो होगा तो वो इस वाली कंडीशन को क्या करेंगे, सेटिस्फाई करेंगे। ओके, ऑर्थोनोगल सेट्स जो हैं वो क्या होते हैं उसके बारे में देखिए। Let V be any inner product space, let inner product space क्या है, वी क्या है, इनर प्रोडक्ट स्पेस है, और एस जो है वो क्या है, एक सबसेट है, किसका, इस वी का। V one V two V three dot dot V N be any subset of V, then S जो है ये क्या कहलाएगा, एक ऑर्थोनोगल सेट कहलाएगा वी का, यदि वी आयोटा वी जे किसी मैप के अंदर होंगे इक्वल टू जीरो। यहाँ पर आई जो है वो कभी भी जे के बराबर नहीं होगा, यानी कि आई की जो वैल्यू कभी भी जे के बराबर नहीं होगा। ओके, तो ऑर्थोनोगल सेट्स क्या होते हैं, वी क्या है, कोई इनर प्रोडक्ट स्पेस है, और एस क्या है, जो इनर प्रोडक्ट स्पेस वी है इसका कोई सबसेट है, तो एस जो है वो ऑर्थोनोगल सेट कहलाएगा वी के अंदर अगर वो इस वाली कंडीशन को फॉलो करता है तो। ठीक है, अब पढ़ते हैं अपन paythagoriyas theorem के बारे में। ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम जो है ये आपसे 2015 में, 17 में और 19 में पूछी गई है, तो ये 2021 के लिए जो है इम्पोर्टेंट हो जाती है। क्या कहा है इसमें ये देखना ज़रा।
स्टेटमेंट क्या है पाइथागोरस थ्योरम का? Let V be an inner product space and U V belong to V be orthogonal to each other, then mod of u plus v mod square equal to dual mod of u square plus dual mod of v square. यही होती है पाइथागोरस थ्योरम। आपने पढ़ा होगा पाइथागोरस थ्योरम के बारे में, तो आप अच्छे से जानते हैं। Okay, more generally let u one v one v two dot dot v n be a set of vector in V such that they are pair wise orthogonal. मतलब ये क्या होंगे, एक पेयर वाइज ऑर्थोनोगल अगर होते हैं तो ये इस वाली कंडीशंस को फॉलो करेंगे। यहाँ पे गाइस ये भी हो सकता है कि यहाँ पे जैसे मैंने वी आयोटा लिया है, ठीक है, वी आयोटा बराबर वी आयोटा, तो यहाँ पर वी जे भी हो सकता है, तो ये आपको एग्जाम में देख के घबराना नहीं है। ओके, क्योंकि फंक्शन जो वो क्या होंगे, अगर ऑर्थोनोगल सेट है तो जाहिर सी बात है अगर किसी फंक्शन को ऑर्थोनोगल सेट अगर होना है तो वो क्या करेगा, वो किसी वी आयोटा वी जे जो है वो इक्वल टू जीरो होना चाहिए। किस कंडीशन में, अगर I not equal to J है तब ऐसा होगा। ओके, तो पाइथागोरस थ्योरम जो है इसको अपन क्या करते हैं, प्रूव करते हैं। तो प्यारे बच्चों हमने माना कि let u and v be orthogonal to each other such that map of u v equal to zero. Now, now dual mod of u plus dual mod of v square equal to this function, यानी कि ये हमें गिवन था dual mod of u square plus dual mod of v square, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो यहाँ पे अपन इसको किस तरीके से सोल्व करेंगे देखना, dual mod of u square plus dual mod of v square, इसको मैं किस तरीके से लिख सकता हूँ, इस तरीके से लिख सकता हूँ क्या भाई, ये स्क्वायर था तो मैंने इसको you into you लिख दिया, इसको ये जो v था इसको मैंने v, v into v लिख दिया, कोई दिक्कत नो दिक्कत। यहाँ पे मैंने इसको इस तरीके से लिखा। ओके, अब देखना ये जो u है इस u को एक बार इस u से, फिर इस u को एक बार इस u से v से मल्टीप्लाई करते हैं, तो इससे जब मल्टीप्लाई करते हैं तो ये फंक्शन आएगा, इस u को जब इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो ये वाला आएगा। कोई दिक्कत नो दिक्कत। अब ये जो v है इसको इसके साथ, फिर ये जो v है इसको इसके साथ, तो हमारे पास ये जो स्टेटमेंट यहाँ पे लिखा हुआ है ये वाला आ जाएगा। यानी कि हमें क्या करना है, इसको आपस में, इस वाले फंक्शन को आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई कर दिया, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ये लिख सकता हूँ, ये वाला फंक्शन। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, ये लिख सकता हूँ, स्क्वायर है। और इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये वाली फंक्शन बन जाएगी। सिंपल है। अब आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा ए प्लस बी की होल स्क्वायर, बचपन से पढ़ते आ रहे हो, पाइथागोरस थ्योरम ये तो कहती है A square plus B square plus two A B, ये कहती है नहीं कहती? तो यहाँ पे ये तो हो गया। अगर मैं इसकी होल स्क्वायर करता हूँ तो मेरे पास ये वाला फंक्शन आएगा नहीं आएगा, ठीक है। साथ में हमें कंडीशन क्या गिवन है कि you and we जो है वो क्या है, ऑर्थोनोगल है, और ऑर्थोनोगल होने की कंडीशंस क्या होती है, I not equal to J होना चाहिए, यही तो होता है। तो हमने जो हमारी जो पहली प्रॉपर्टी हमें दी थी वो हमने क्या कर दिया, इसको प्रूव कर दिया है। यानी कि dual mod of U plus V double mod of V square equal to क्या होगा, ये वाला फंक्शन होगा यहाँ पे। ओके, उम्मीद है समझ आया होगा, क्योंकि पहली बार थोड़ा डिजिटली काम कर रहे हैं तो मैं भी मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन तो सही से कर दूंगा, लेकिन अगर आपको चीज़ें समझ ना आए तो प्लीज़ आप मुझे बता देना कि आप पेन पेपर मोड से चलें या फिर डिजिटली चलें, ठीक है। आज क्या कि थोड़ी लाइट की व्यवस्था नहीं है, इस वजह से थोड़ा डिजिटली आना पड़ा मेरे को। नेक्स्ट हमें ये वाली कंडीशन प्रूव करवा रहा है। दूसरी कंडीशन में हमें क्या कहा है, हमें ये वाली जो कंडीशन है इसको प्रूव करवा रहा है। इसको किस तरीके से, मैं इसको किस तरीके से लिख सकता हूँ, इस तरीके से लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता, लिख सकते हैं। ओके, यहाँ से क्या किया, इसको और इसको बाहर ले लिया, ये देखो ये ले लिया, बचा क्या, वी आयोटा वी जे बचा, कोई दिक्कत नो दिक्कत। ये जो पूरा फंक्शन है, इस पूरे फंक्शन को मैं ये लिख सकता हूँ, ये बचा हुआ यहाँ पे लिख दिया, कोई दिक्कत नो दिक्कत। अब देखो ऑर्थोनोगल सेट्स की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ये कंडीशन होती है। अगर ऐसा होता है, अगर ऐसा होता है कि V iota V J equal to अगर जीरो होगा तो मैं ये बोल सकता हूँ ना V iota equal to V J होगा, तो वी आयोटा की वैल्यू वी जे रख सकता हूँ मैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे, ये जो कंडीशन है हमारी, जहाँ पर वी जे आपको दिख रहा है वहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, वी आयोटा लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ मैं नहीं लिख सकता। जैसे मैं इसको ये लिखूँगा तो मेरे पास ये वाला जो फंक्शन है वो आ जाएगा, सिंपल। यहाँ पर जैसे V iota equal to V J है तो यहाँ पर आयोटा की जगह मैं जे भी रख सकता हूँ, रख सकता हूँ नहीं रख सकता, बस इतना ही है पाइथागोरस थ्योरम में। तो मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको जो कुछ भी समझाया है वो आपको समझ आया होगा। फिर भी अगर कोई दिक्कत, अगर आपको कोई प्रॉब्लम फेस हो रही है तो आप क्या करेंगे, कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। ठीक है गाइज, आज के लिए इतना ही। Thank you so much.